क्या आप IS और IFS के General Studies के त्यारी कर रहे हैं क्या आपका Preliams का Paper जो है वो Qualify नहीं हो पा रहा है या आप Preliams के त्यारी कर रहे हैं और जो आपको एक पेस चाहिए Preliams Qualify करने के लिए General Studies का Paper वो आपको नहीं मिल पा रहा है तो आपने बिल्कुल सही वीडियो को क्लिक किया है मैं आपको इस वीडियो के थूप बताऊँगा कि कैसे अपने IS Preliams के त्यारी करें और कैसे General Studies का Paper क्वालिफाई करें देखते रहे हैं फिर इस वीडियो को जैसे कि आप जानते हैं कि आपका जो नोटिफिकेशन आता है Civil Services का या IS का और IFS का उसमें जो Preliams का syllabus है वो कुछ इस तरीके से दे रखा है कि 200 marks का आपका Paper है और 2 घंटे मिलते हैं और उसमें आपके कितने कॉश्चन आते हैं 100 कॉश्चन आते हैं यानि कि according to the UPSC notification यह जो 100 कॉश्चन है वो इन टॉपिक्स में डिवाइड है पहरा टॉपिक जैसे current affairs of national and international importance दूसरा आपका history of India, Indian national movement तीसरा टॉपिक आपका Indian and world geography physical, then Indian polity, then economic social development, then general issues on environment, ecology and general science तो अगर हम देखें तो यह total आपके 7 टॉपिक्स हैं जो 100 कोश्चन हैं इन ही 7 टॉपिक्स आपके अब अगर कोई एक general student जिसने पहले इसकी कभी तयारी नहीं कि इन टॉपिक्स को देखके decode करना की कैसे करते हैं बड़ा मुश्किल होता है मैं आपको इस वीडियो लेक्शे के थूप बताऊंगा की कैसे करना है और हमारे आउनलाइन कोचिंग आप जॉइंग कर सकते हैं बैचिस को समप करने के लिए खतम करने के लिए तो शुरुआत करते हैं कि हर साल जो है कट अफ कर जाती है तो देखिए मैंने 2020 का जो CSE यानि कि IS का कट अफ ले रखा है तो जो मैंने बताया कि 100 questions आते हैं या 200 marks है तो जो लास्ट जेनल candidate निकला है उसके 92.51 marks थे यानि कि अगर हम down figure में लें तो लगभग 46 questions जो candidate था जेनल candidate वो सही करके आया था और उसका नाम मेंस के लिए आगए और उधर ही अगर हम बात करें IFS की तो वहां 100 में से 100 में से लगभग 55 questions जो candidate IFS के प्रोलेंस में सही करके आया होगा उसका means के लिए नाम आ गया तो अब बात करते हैं कि जो यह सिल्बस जो आपको UPSC की notification में मिलता है असल में वह होता क्या है देखिए वह होता यह है इस तरीके से कि हिस्ट्री के तीन टॉपिक होते हैं जो मैं आपको पढ़ाऊंगा तो मैं यहां online coaching चल रही है एंशेंक इंडिया मेडिवल इंडिया और modern इंडिया इसमें जो सबस्यादा हम इंफसाइज देंगे प्रिलियम्स में जीएस को वह देंगे modern इंडिया को ठीक है उसके बाद यह तीन टॉपिक खतम होने के बाद फिर हम तब शुरू करेंगे आपके जोगरफी के तीन टॉपिक्स फिजिकल ज टॉपिक चलेगा यह एड टॉपिक आपको हो गया तैन से लगातार आपके जोरौजी टॉपिक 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 इंवारमेंट पूरा बेसी लेवल के टॉपिक देंट क्लास 10 की फिजिक्स केमेस्ट्री तैन उसके बाद बाद बायो टैक स्पेशली इसको हम लोग करें कि साथ लिंकाप करेंगे के टॉपिक गर्णीट अपर करेंगे लिए य। पढ़ने के जो तरीके हैं वू identific चल रहे हैं जो कि मैं जूम पे के लेता हूँ और हमारे मॉर्णिंग का एक बैच है और एक लेट एगनी का बैच है और एक क्लास जो होती है वो आपके मिनिवम दो घंटे की क्लास होती है वीश में लगभग दो बार हम लोग 5-5 मिनिट के ब्रेक लेते हैं क्योंकि जातर आई स्टेंग नहीं पढ़ना चाहिए इसलिए 5-6 मिनिट के हमारे ब्रेक लिए जाते हैं और लगतार आपकी 2 घंटे क्लास जाते हैं ये प्रिलियम्स का जो कोर्स आप मेरे आप पढ़ेंगे इसका जो टोटल टेनियोर है जनल स्टेडिस का वो लगभग 5-7 महिने का रखा गया है यानि कि 5-7 मंस में जो आपके GS के सारे टॉपिक्स हैं वो मैं आपके खतब करते हैं दूसरा हमारे खास बात है कि हमेशे जनल स्टेडिस जो है व जाए तो अपना वीडियो पोर्ट ओपन कर सकते हैं मेरे और वीडियो पोर्ट ओपन रहते हैं और इसी तो देर मैं पावर पॉइंट के प्रिविटी में आपको पढ़ाऊ एक बैस में हमारे मिनिमम जो हैं मलब 20 बच्चे होते हैं तो मैक्सिमम जो हैं 50 से उपर कभी मिन होती है और फिर सेटर्डे को जो है वह आपकी क्या होती है टेस्ट होते हैं तो तुरंत इस बैच को आप जॉइन कीजे लाइब ऑन लाइन क्लासिस को और सक्सेस पाई अपने प्रिलियूम्स के जनल स्टेडिस के पेपर में इसके लिए आप मुझे वाट्सप कर सकते हैं म करके जिब आप मुझे तो मैं आपने जो लेक्चरे जो की हर एक लेक्टशर को आप आपको चूड़क्ण कर सकते हैं तो उन्हीं आ decision को मैं आपको धेजंगा दो से त्र फिलेक्शा आप देखिए और तुरंट एड्मिशन